कि वैसे तो अंड़ा एक बहुती अच्छा न्यूटिशेस फुड है जो कि इसमें ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो हेल्फ को काफी पाइदा पहुचाते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि अंड़े को गार्डिंग में ऐसे और्गानिक फार्टिलाइजर यूज करा जा सकता ह अगर आप यह जानना चाहते हैं कि वर्ल्ड की सबसे चीपस्ट और्गारिक फार्टिलाइजर अंड़े को आपके गार्डिंग में कैसे यूज करना है तो इस वीडियो के साथ आखरी तक बने रहिए और्गानिक गार्डिंग को बढ़ावा देने के लिए आप इस वीडियो को सभी सोशल मीडिया पर जरूर शेर कीजिएगा आगे कोई इंफर्मेशन देने के पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है आप इस चेनल को सब्क्राइब कीजिएगा क्योंकि सब्क्राइब करना बिल्क फ्री है और सब्क्राइब करने का लिंक इस वीडियो के नीचे दिया हुआ है आप वहाँ जाईए और इस लिंक पर हिट करेंगे तो अपने आप सब्क्राइब हो जाएगा और साथ ही आप जो बेल आइकोन है उसको भी हिट करिए ताकि जब भी कोई नया वीडियो इस चेनल पर पोस्ट हो तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास सिदे पहुच जाएगा तो चड़िये शुरू करते हैं फिर जैसा मैंने पहरे आपको बताया कि खाने में अंडे का पुरियोग किया जाता है क्योंकि इसमें कई इसे तत्त पाए जाते हैं जिससे आपकी हेल्थ को बहुत फाइदा होता है उन्ही एलिमेंट्स के कारण आप इस अंडे को गार्डन में फटिलाइजर की रूप में यूट कर सकते हैं तो सबसर पहले तो जानते हैं कि इस अंडे में कौन-कौन से एलिमेंट रहते हैं इसमें कई macro और micro elements होते हैं जो कि fertilizer पी रूप में बहुत अच्छा ठाम करते हैं macro elements में इसमें nitrogen, calcium, potassium और phosphorus रहता है और micro elements में इसमें iron, magnesium, magnesium, zinc, cobald जो कि garden के लिए बहुत की अच्छे fertilizer होते हैं और इसकी खास बात है कि यह एक organic form में है जब आप इसका व्योग gardening में करेंगे तो इससे जो भी elements हैं वो plants अब्सक्राइब कर लेंगे और उन plants की उसे growth बहुत अच्छी होगी तो चलिए अब आगे में detail में बताता हूँ कि आप अंडे को किस तरीके से वर्ल्ड की deepest fertilizer के रूप में अपने garden में यूज कर सकते हैं वर्ल्ड की सबसे cheapest organic खाथ के लिए आप किसी भी तरीके के अंडे का इस्तिमाल कर सकते हैं चाहे फिर वो साप का हो या फिर डाइनसौर का लेकिन मेरे पास ना साप का एंडा है ना डाइनसौर का इसलिए मैं वर्ल्ड की cheapest organic खाथ बनाने के लिए मैं जो poultry egg है उसका इस्तिमाल कर रहा हूँ तो अब मैं आपको आगे बताता हूँ कि किस तरीके से आप किसी भी अंडे को एक वर्ल्ड की cheapest organic fertilizer आपके container या port के लिए इस्तिमाल कर सकते हैं आप चाहे तो इसको backyard garden में भी use कर सकते हैं इस तरीके की खाथ को क्योंकि अंडा बहुत ही easily available है और ये बहुत ही आपको cheap rate में कहीं पर भी मिल लाता है तो अब मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से हमें अंडे का इस्तिमाल अपने container के लिए करना है उसके बाद आप उसमें कोई सा भी plant लगा सकते हैं उस container में और उसकी growth बहुत ही अच्छी होगी आपको अंडे की मातरा आपके container के अनुसार ही set करनी पड़ेगी अप्रोक्सिमेटली में जो container ले रहा हूँ उसके लिए एक अंडा ही काफी है अगर आपका port ये container ज़्यादा बड़ा है तो आप एक से ज़्यादा भी अंडे का इस्तेवाल कर सकते हैं अगर plant को गमलों में लगाने के बाद आपको और खात की आवशकता पड़े तो आप इस world के cheapest organic fertilizer को दुबारा से गमलों में कड़ा खोटके डाल सकते हैं तो तब भी ये वेसा ही काम करेगा ये आपके plant को जो organic matter है वो निरंतर supply करता रहेगा इसलिक जब भी आपको आगे या plant लगाने के कुछ दिन बाद और आवशकता है तो आप दुबारा गमलों में एक होल करके इस अंडे को गाल सकते हैं तो आप कोई साभी अंडे ले लिजिए डैनसोर का या साब का बेरे पास poultry का अवालेबल था इसलिए मैंने poultry के लिया है तो आप एक निडिल की मदद से इसमें कुछ तीन चार होल कर दूँगा फिर जो container है उसमें इसको ऐसे ही काड़ दूँगा तो मैं इसमें कुछ होल बना लेता हूँ आप सावधानी से होल बनाए ताकि यह ब्रेक ना हो तो आप इस अंडे में ऐसे ही तीन चार होल बना लीजिए और फिर में आप इसको सीधे ही गमलो में गार दूँगा जिसे आप देख रहे हैं इस पोर्ट में वन थार्ट तक मिट्टी भरी हुई है और अब मैं इस एक को जहां से मैंने निडल से होल करा था इसको इप करके अ रख दूँगा और उपर से इसमें में मिट्टी डाल दूँगा फिर मैं कोई से भी प्लांट इसमें इसमें ट्रांस्प्लांट कर दूँगा तो उप्र प Commission farmers मैं एक लेवल तक फिल कर दूँगा उसके बाद फिर मैं एक टावाटर की प्लांट को लगा दूऑंगा तो अब यह क्रीब फिल हो गया है और अब मैं एक बाधा you प्लांट कर देता हूह मिट्टी को एक लेवल तक मैंने भर धिया है और जी तिन बाद हम तो अब ये टमाटर का प्लांट इसमें ग्रो होता रहेगा और मैं कुछ दिन बाद आपको बताऊंगा कि इस टमाटर के प्लांट की ग्रोथ कैसी होती है तो इस प्लांट को सपोर्ट करने के लिए मैं इसमें रोट बिगाल देता हूँ और साथ में फ़रत पानी देता हूँ ताकि ये टमाटर इस पोर्ट में सेटल हो जाए फिर हम कुछ दिन बाद देखेंगे इसकी ग्रोथ कैसी होती है इस गमले में हमने वर्ल्ड की तीपस्ट फर्टिलाइजर अंडे को गाला था उसमें टमाटर की ग्रोथ काफी अच्छी है जैसे आप देख रहे हैं इसमें फूल आना भी शुरू हो गए हैं और इस गमले में टमाटर को लगाए हुए तीन वीक हो गए हैं और अंडे की खात के कारण लगता है ये बहुत तेरी से इसकी ग्रोथ हो रही है क्योंकि तीन सब्ता बाद ही इसमें फूल आना शुरू हो गए हैं और आप मैं आपको कुछ दिन बाद बताऊंगा कि इसमें जो फूल लग रहे हैं वो जल्दी ही फल में भी बदल जाएंगे तो तो मैं ये कहना चाहूंगा जो वर्ल्ड की चीप इसमें बढ़ रहा है और इसमें फूल भी आना शुरू हो गए हैं और कुछी दिन बाद इसकी ग्रोथ और हो जाएगी फिर मैं आगे आपको बताऊंगा कि इसकी ग्रोथ कैसी होती है वर्ल्ड की सबसे चीपस्ट और्गैनिक खाद अंडे को इस गमले में गालने के बाद इस पोधे को आप पांस अपते हो गए हैं और जैसे आप देख रहे हैं ये काफी तेजी से ग्रो हो रहा है और इसमें फल भी आना शुरू हो गए हैं तो इस तरीके से अंडा गमलों क अच्छी और्गैनिक खाद है जिसमें प्लांट बड़ी तेजी से ग्रो होते हैं और आपके लगाया हुए कोई भी पोधे में आप इस अंडे वाली और गैनिक खाद का इस्तेवाल कर सकते हैं और इसमें बहुत ही अच्छी रिजल्ट आते हैं जैसा आप अपने स्पीम प आपको पसंद आया होगा इतनी महत्मुण जनकारि देने के लिए इस वीडियो को एक लाइक तो बनता है तो इस वीडियो को लाई कीजिए गा साथ ही इस वीडियो को अन्य और गानिक गड्लिंग करने वालों से शेयर जनूर्श कीजिए और हा इस चैनल को का लिंक मीचे दिया हुआ है साथ में आप बेल आइकॉन को भी प्रेस करें तो जब भी कोई नया वीडियो इस सेनल पर पब्लिश होगा उसका नोटिफिकेशन आपके पास बहुत जाएगा इस वीडियो के साथ आखरी तक बने रहने के लिए धन्यवाद फिर मिलेंगे किसी और नई जनकारी के साथ तब तक आप अपने घर में गाटनिंग करते रहिए करता है